All is not well in BANKNIFTY. जरा इस वीडियो को ध्यान से देखना, weekly एनालिसिस का वीडियो है, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा, बिल्कुल भी मिस मत करना। कुछ ऐसे सीक्रेट्स आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं जो आपको TRAP होने से बचा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे हम चले BANKNIFTY के weekly CHART के अंदर। सबसे पहली बात, आप स्कैल्पर हो, आप इंट्राडे trader हो, आप 3 मिनट्स, 5 मिनट, 1 मिनट कोई भी टाइम फ्रेम फॉलो करते हो, मगर मेरे दोस्त weekly CHART आपको जरूर देखना चाहिए, क्योंकि जो कन्विक्शन weekly CHART से आपको मिलता है वो डेली आवरली से कभी नहीं मिल सकता। अगर आप मेरी बात से अग्री हो, एक बार अग्री फटाफट से टाइप कर दो कमेंट बॉक्स के अंदर और इस वीडियो को लाइक कर दो। चलिए दोस्तों, अब यहाँ पे अगर आप weekly कैंडल देख रहे हो तो आपको लगेगा अरे वाह amit भाई सुपर बुलिश कैंडल बनी है। करंट वीक का जो हाई बना है दैट इज, uh, 51,466, जो एक्चुअली आज ही बना है। करंट वीक का क्लोज आया है 51,351 और करंट वीक का दोस्तों लो आया है 51,256 के आसपास का, सॉरी, uh, 50,938 के आसपास का। तो यहाँ पे इस level को मार्क कर देते हैं 50,938 के आसपास का एक level. तो weekly CHART देख के कोई भी यही बोलेगा कि अरे भाई ये तो ये तो बुलिश चार्ट है, इसमें तो आप बुलिश trade ले लो। एक चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो मेरे को डेली चार्ट से मिल रही है और कितने दिनों से मैं इस level के बारे में बात कर रहा हूँ, मेरी सबसे फेवरेट सबसे प्यारी स्ट्रैटेजी है फेयर वैल्यू गैप का स्ट्रैटेजी। उसके तहत यहाँ पे फर्स्ट अगस्त वाली कैंडल, उसके बाद सेकेंड अगस्त और उसके बाद वाली कैंडल के बीच यहाँ पे फेयर वैल्यू गैप बना हुआ था। इस थियरी के बारे में, इस कॉन्सेप्ट के बारे में मैं आए दिन बात करता हूं, तो आप इसको जरूर ध्यान से सुनना, समझना, देखना। इस थियरी के तहत अगर ये गैप पूरा फिलअप होता है और वहां से कोई रिजेक्शन कैंडल मिलती है तो एक बहुत बड़ा फॉल वहां से आ सकता है। हमने आज के दिन देखा कि आज के दिन का BANKNIFTY ने हाई बनाया 51,466 और वो भी लास्ट लास्ट में एक बार बनाया है। बाकी पूरे दिन हमारे इस एग्जैक्ट level 51,456 पे ही रहा। इनफैक्ट हाई बनाया था 51,455, वहां से नीचे गिरने लगा। तो इस एक चीज का you know आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा कि अगर नेक्स्ट वीक में करंट वीक का हाई ब्रेक नहीं करता है, again I take it to the weekly chart, अगर करंट वीक का जो हाई है 51,466 वो BANKNIFTY नेक्स्ट वीक ब्रेक नहीं करता है और अगर कोई रिजेक्शन कैंडल मिलती है, थोड़ा संभल जाना, बेरिशनेस थोड़ी हमें यहाँ पे दिख सकती है। अच्छा, बेरिशनेस दिख सकती है, उसका एक रीजन आपको डेली चार्ट से बताया, दूसरा रीजन ना आपको यहाँ से भी बताता हूँ। अगर मेरे दोस्तों अगर आप weekly CHART भी देख रहे हो तो weekly CHART के अंदर।
ट्वेल्थ अगस्त वाला वीक, उसके बाद वाला वीक और करंट का वीक, उसके बीच एक हल्का सा, छोटा सा, प्यारा सा मगर एक फेयर वैल्यू गैप बना हुआ है। तो बहुत ब्राइट चांसेस है, बहुत ब्राइट पॉसिबिलिटी है कि फिर you know ये जो आपका BANKNifty है वो इसको फिलअप करने आए और उस केस में हमें 50,830 तक का level एक बार देखने को मिल सकता है। 830 के ऊपर अगर रिजेक्शन दे के ऊपर जाए तो नया हाई बनाएगा। तो यहाँ पे देखो दोस्तों, दो कंडीशन बन रही है। डेली चार्ट कह रहा है कि it should go down unless it crosses today's high, और weekly चार्ट कह रहा है कि बुलिश जाने के लिए भी इसको 50,830 तक गैप भरने के लिए आना चाहिए। तो ये जो 400 पॉइंट का रेंज रहेगा, 400-500 पॉइंट का, वो नेक्स्ट वीक में हमारे लिए बहुत ज़्यादा क्रूशियल रहेगा। अगर इस दो रेंज के बीच में ही रह जाता है, नीचे की तरफ 50,830 और ऊपर की तरफ 51,456, तो फिर हमारे लिए BANKNifty में trade करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा, जैसा लास्ट वीक से हो रहा है। अगर आप करंट वीक में भी देखो, BANKNifty trade करना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। अगर आप मेरी बात से अग्री करते हो, please type agree in the comment box, hit the like button on this video, and मैं आपको मिलूंगा नए वीडियोस के साथ, BANKNifty की मंडे प्लानिंग के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कभी कर लीजिए, बिकॉज मैं डेली मार्केट आवर्स के दौरान लाइव भी आता हूँ। मिलता हूँ अगले वीडियो के अंदर। बहुत बहुत शुक्रिया।